Hello everyone, botany student YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे इथेनो बोटेनिकल methodology के बारे में। तो इथेनोबोटनी जो है has been used as a means of extracting knowledge of use of parts. Ethnobotany जो होती है जिसमें हम नॉलेज मतलब नॉलेज एक्सट्रैक्ट करते हैं यूज ऑफ प्लांट्स के बारे में। Ethnobotanical documentation can be seen as a way to preserve the oral ethnobotanical knowledge and make it available for the present and future generation. इसके नॉलेज को हमें अवेलेबल रखना है अपनी प्रेजेंट और फ्यूचर जनरेशन के लिए, ठीक है। The field of ethnobotany require a variety of skills. हमें उसके लिए बहुत कुछ स्किल्स हैं जो हमें रिक्वायर हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ethnobotanical training for the identification and preservation of plant specimen. Ethnobotanical training में जो है हम आइडेंटिफिकेशन और प्रिजर्वेशन करना सीखेंगे प्लांट स्पेसिमेन की। Second one is anthropological training. Anthropological training में हम जो अंडरस्टैंड करेंगे कल्चरल कॉन्सेप्ट को around the perception of plant, ठीक है। Third one is linguistic training. इसमें जो है to transcribe local terms to understand native morphology. इसमें हम लोकल टर्म की उस प्लांट को लोकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, ठीक है, वो हम अंडरस्टैंड करेंगे। The main tool for the study और उसके लिए सबसे पहले हमारे पास है field work, herbaria, ancient literature and sacred plant, ठीक है। सबसे पहले हम जान आज बात करेंगे वो है FIELD WORK के बारे में। तो FIELD WORK जो है उसको also known as first hand knowledge. Field work को हम फर्स्ट हैंड नॉलेज भी बोलते हैं। फर्स्ट स्टेप जो है इसमें collection, identification and documentation of plant. ये हमें पहला स्टेप इसमें कलेक्शन कलेक्ट करेंगे, उसके आइडेंटिफाई करेंगे और उसको डॉक्यूमेंटेशन करेंगे, ठीक है। Second, to develop familiar about the tribe, their culture, dialectic, vegetation pattern and flora. हम लोगों को जैसे कोई भी इंसान किसी भी ग्रुप में जा रहा है, कोई भी ट्राइब है, वहाँ के लोगों के पास जा रहा है, उन लोगों के साथ उसको फैमिलियर होना पड़ेगा ताकि उन लोगों की भाषा जो है कोई लोकल जो हमारे यहाँ से इंसान गया उसको समझ आ सके, ठीक है। उनका कल्चर, उनकी वेजिटेशन पैटर्न एंड फ्लोरा के बारे में, ठीक है। Third one is documentation of the skills and techno economic capability. हमें जो है डॉक्यूमेंटेशन करनी है जो भी हमने स्किल्स जो भी हमने सीखा है, ठीक है, और उसकी इकोनॉमिक कैपेबिलिटी के बारे में।
हमें डॉक्यूमेंटेशन करनी है। In all the tribes there are some elders who know about the medicinal plants called Kavi Rajas, ठीक है। कवि राजास होते हैं जो कि एल्डर होते हैं और उन्हें इन सब मेडिसिनल प्लांट के बारे में बहुत सारा नॉलेज होता है। Ethnobotanist have to line among the tribes for long duration to mix with them and acquire their confidence by respecting their rituals and ceremonies. जो इथनोबॉटनिस्ट होते हैं हमारे, वो क्या करते हैं, ट्राइबल पीपल के साथ, ट्राइबल पीपल के पास जाते हैं, उनके बीच में रहते हैं ताकि वो उनके साथ, उनके साथ मिक्स हो सके। उनको बहुत ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए वहाँ रहना पड़ता है, छः साल, सात साल, आठ साल, ठीक है, ताकि वो उनकी लैंग्वेज सीख सके, उनके साथ मिक्स हो सके, कॉन्फिडेंस आ सके उनमें, ठीक है। वन टू टू ईयर्स उन्हें स्पेंड करते हैं, ठीक है। जो हमारे इथनोबॉटनिस्ट हैं शर्ट्स, जिसने इथनोबोटेनिक, इथनोबॉटनी की जो टर्म दी है, उन्होंने वन से टू ईयर जो है ट्राइब नॉर्थ वेस्ट अमेज़न में स्पेंड किए हैं पब्लिश करने इथेनोबोटनिकल अकाउंट। जो उन्होंने इथेनोबोटनिकल अकाउंट है उसको पब्लिश करने के लिए उन्होंने दो साल तक वहाँ रहे हैं। Ethnobotanical knowledge can be gather from the tribal people by, किस किस तरीके से हम उनसे नॉलेज ले सकते हैं, by taking knowledgeable people of field and information about plant is recorded along with collection of plants. हम उनसे नॉलेज लेंगे फील्ड के बारे में, इंफॉर्मेशन लेंगे उनके प्लांट्स के बारे में, उसको हम रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। The other way to collect all the surrounding plants from the tribe area and show one by one to the knowledgeable informants and record the information. पहला होगा कि हम जो है फील्ड में जाएं और उन लोगों से उन पेड़ों के बारे में जो भी हमें प्लांट्स हैं उनके बारे में पूछें। और दूसरा हमारे पास है कि हम कुछ पेड़ों को तोड़ तोड़ के मतलब उनकी ब्रांचेस लेके आए और उन्हें पूछें कि हाँ ये बताओ, इसके बारे में बताओ, ठीक है। या तो उनको फील्ड में लेके जाएं या फिर प्लांट्स को ही हम लेके आए और उनसे पता करें, ठीक है। The third way to collect information for the tribal people is to interview them about plants used for a particular ailments. उनसे हम पूछें कि ये प्लांट जो है वो किसी चीज़ के लिए कौन सा प्लांट यूज़ किया जाता है, ठीक है। By nature tribes are conservative and do not like to share the information with outsider even with incentives. जो हमारे नेचर में जो हमारे ट्राइबल पीपल होते हैं वो बहुत ज़्यादा थोड़े से शर्मीले टाइप होते हैं या फिर वो अपने कंजर्वेटिव होते हैं अपने नेचर को लेकर। अगर कोई भी बाहर से लोकल पीपल उनके एरिया में जाते हैं तो वो उसको थोड़ा सा घुला मतलब अपने साथ मिलाते नहीं है, वो उससे थोड़ा सा उसको, अगर वो उनको इंसेंटिव मतलब उनको पैसे भी देगा तो भी वो उनको अपना कल्चर इतना ज़्यादा शो नहीं करते, ठीक है। Question arise from collecting data during ethnobotanical study. अब हमें जो है ethnobotanical documentation sheet बता रही हूँ आपको, ठीक है, जो हमें क्वेश्चन अराइज होते हैं जब हम कोई भी प्लांट के बारे में ethnobotanical स्टडी करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आता है हमारा यहाँ पे सीरीज नंबर, ये है हमारा सीरीज नंबर। जैसे हमें ये बनाना है शीट, ethnobotanical documentation sheet है ये। इसमें सबसे ऊपर लिखते हैं हम सीरीज नंबर, यहाँ पे डेट, इन्फॉर्मेंट्स, ठीक है, जो बंदा इंफॉर्मेशन ले रहा है उसके बारे में, name, occupation, age, sex, male या फीमेल, एड्रेस, ठीक है। सोशल इंफॉर्मेशन लेनी है, नेम ऑफ ट्राइब, कि हम कौन सी ट्राइब में हैं, पॉपुलेशन साइज की उसकी कितनी पॉपुलेशन है, इकोनॉमिक या मोड ऑफ लिविंग कि उनका जो रहने का तरीका है वो क्या है, ठीक है ना, इकोनॉमिक क्या है उनकी, लैंग्वेज कौन सी यूज़ करते हैं। अब हम लिखेंगे प्लांट यूज इंफॉर्मेशन, ये इंसान की आ गई, जो भी मेरा इथनोबोटनिस्ट है ये उस ट्राइब की आ गई। अब हम प्लांट की देखेंगे, तो प्लांट का जो है हमारे पास साइंटिफिक नेम क्या है, लोकल लैंग्वेज में उसका नेम क्या है, ट्राइबल पीपल उसको क्या बोलते हैं, उसकी फैमिली क्या है, उसका हैबिटेट क्या है, ठीक है। इलनेस और डिजीज़ कंट्रोल, वो कौन से डिजीज़ को कंट्रोल करता है, कौन सा पार्ट उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। Part use, using information, mode of use, उसके मोड ऑफ यूजेस क्या क्या है, उसकी कितनी डोजेस लेनी है, ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट कितना है, फ्रीक्वेंसी ऑफ स्पीसीज कितनी है, स्टेटस फील्ड या कल्टीवेटेड कैसे किया जाता है उसको, और यहाँ पे नोट और सिग्नेचर ऑफ रिसर्चर, जिसने उसके ऊपर रिसर्च किया उसके सिग्नेचर, ठीक है। इसके साथ हमारा ये छोटा सा टॉपिक field work था जो कि कंप्लीट होता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.